तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का आज the crazy SK के एक और नए QnA एपिसोड में। यहाँ पर मैं जवाब देने वाला हूँ आप सभी के पूछे गए कुछ सवालों का। कुछ क्वेश्चंस मैंने पिक किए हैं कम्युनिटी टैब से और कुछ क्वेश्चंस मैंने पिक किए हैं Instagram से। So it's me Siddhant, you watching thecrazysk channel and let's get started. तो सबसे पहले तो आपने कहा था भैया यार आप टोपी ना पहना करो, अच्छे नहीं दिखते हो। तो अभी आप लोग कमेंट करके ज़रूर से बताना मैं कैसा दिख रहा हूँ, क्या मुझे कैप पहननी चाहिए या नहीं पहननी चाहिए। तो बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इंडियन आर्ट रूम की तरफ से, इनका जो है रैपिड फायर राउंड है। इनका पहला क्वेश्चन है यूट्यूब और Instagram, obviously YouTube. Second question है क्यू और ए, मतलब क्वेश्चन या आंसर, ऑब्वियसली आंसर। फिर थर्ड क्वेश्चन है अनबॉक्सिंग और रिव्यू। देखो यार डब्बे तो हर कोई खोल देता है, बट उस प्रोडक्ट को टेस्ट करना, उस पर अपना ओपिनियन देना एंड रिव्यू देना, तो मैं जो है रिव्यू को चूज़ करूँगा क्योंकि मुझे जो है रिव्यू पसंद है। उसके बाद फैंस और फ्रेंड्स, फैंस और ये लास्ट में बोलते हैं thank you, तो welcome मेरे भाई। सेकंड क्वेश्चन है नोवा गेमिंग का, ये पूछते हैं आप ऐप एंड गेम कहाँ से ढूंढते हो। तो गाइज मैं ऐप एंड गेम को ढूंढता हूँ प्ले स्टोर पे, और काफ़ी सारे लोग बोलते हैं आप ऐप एंड गेम को प्ले स्टोर पे कैसे ढूंढते हो। तो ढूंढना काफ़ी आसान है, आपको जो है सिंपली कीवर्ड पर रिसर्च करना है प्ले स्टोर पे। जैसे कि आपको फ़ोटो एडिटिंग ऐप चाहिए तो फ़ोटो एडिटिंग ऐप ये एक कीवर्ड हो गया, तो आपको सिंपली सर्च करना है प्ले स्टोर पे फ़ोटो एडिटिंग ऐप, तो आपको फ़ोटो एडिटिंग के काफ़ी सारे ऐप्स मिल जाएंगे। ऐसी अगर आप कोई गेम की तलाश में हो तो आपको सिंपली उस गेम का कीवर्ड सर्च करना है, जैसे कि मल्टीप्लेयर गेम्स, तो ये एक कीवर्ड हो गया, तो आपको वैसे मल्टीप्लेयर गेम्स काफ़ी प्ले स्टोर पे मिल जाएंगे। तो ऐसे ही मैं जो है कीवर्ड के बेसिस पे प्ले स्टोर पे ऐप्स एंड गेम्स को ढूंढता हूँ। इनका जो है एक और क्वेश्चन था जहाँ पे ये बोलते हैं आप ऐप के सिनेमैटिक शॉट कैसे बनाते हो। तो भाई सिनेमैटिक शॉट जो है मैं बेसिकली कैमरे या फ़ोन से शूट करता हूँ, इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो आने वाली है, so stay tuned for that. So next question है कृतिका जी का, ये पूछते हैं how old were you when you went on your first date. I know थोड़ा चीज़ी है पर बता दो। Of love and support to you S K. First of all ma'am, जब मैं 18 इयर्स का था तब मैं अपनी फर्स्ट डेट पर गया था, और thank you so much इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है सलोनी जी का, ये पूछते your channel is losing subscriber each day but you are still on, what motivates you to continue. Saloni ji देखिए आजकल ये जो मेरे साथ हो रहा है ना, इसके से मैं खुद काफ़ी ज़्यादा डीमोटिवेटेड एंड डिप्रेस्ड हूँ। मैंने कभी किसी के साथ कुछ गलत नहीं किया, उल्टा मैंने ट्राई किया मैं हर वीडियो के थ्रू आप सभी को कुछ सिखा पाऊँ। और जो चीज़ मुझे मोटिवेट करती है वो है मेरा पैशन। यूट्यूब मेरा पैशन है, मुझे वीडियोस बनाना पसंद है, तो मैं ट्राई करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम मैं बिजी रहूँ वीडियोस बनाने में। अगर मैं जो है ये सोचते रहूँगा ना कि मेरे सब्सक्राइबर कम हो रहे हैं, मुझे हेट मिल रहा है, तो मैं जो है डीमोटिवेट हो जाऊँगा और फाइनली उसका रिजल्ट निकलेगा डिप्रेशन, मैं जो है डिप्रेशन में चले जाऊँगा। तो मैं बस यही ट्राई करता हूँ खुद को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बिजी रखूँ यूट्यूब के लिए वीडियोज़ बनाने के लिए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है fame the S vlog with tech का, इनका जो है रैपिड फायर क्वेश्चन, ये पूछते हैं पबजी और free fire. Always PUBG, but यार पबजी बैन हो गया दोस्त। उसके बाद गर्लफ्रेंड और फैमिली, ऑलवेज फैमिली। फिर यूट्यूब और मनी, यूट्यूब ऑलवेज। फिर बोलते हैं sir please pick my question. तो मेरे भाई आपका क्वेश्चन पिक कर लिया, और सर मत बोला करो मुझे, मैं आप सभी का भाई हूँ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है डिवुम जी गेमिंग का। ये पूछते who is your favourite YouTuber in gaming community, hashtag AskTheCrazySk. तो हमारे गेमिंग कम्युनिटी में जो फेवरेट यूट्यूबर है वो है मैक्सटन। मुझे जो है उनकी कमेंट्री काफ़ी ज़्यादा पसंद है और काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है यार उनकी वीडियोस देखने में। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है मिस्टी जी का। ये पूछते biggest achievement of your life dot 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 लाल दिल। तो मिस्टी जी देखिए, ऐसी कोई सबसे बड़ी अचीवमेंट तो नहीं है, जो मैंने छोटे छोटे सपने देखे थे आज से तीन साल पहले वो आज पूरे हो रहे, तो ये सब देखकर मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। मतलब तीन साल पहले मैंने सोचा था मुझे गेमिंग करने के लिए गेमिंग लैपटॉप चाहिए, तो मैंने वो ले लिया, मेरा एक सपना पूरा हो गया। मैंने सोचा था वीडियो शूट करने के लिए मुझे डी एस एल आर चाहिए, तो मैंने डी एस एल आर भी ले लिया, वो भी मेरा एक सपना पूरा हो गया। और फिर मैंने सोचा था कि काश मेरे पास एक अलग से स्टूडियो होता वीडियो बनाने के लिए, आज मेरे पास एक अलग से स्टूडियो भी है। तो ये जो छोटी छोटी अचीवमेंट है ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा मैटर करती है। ये सो नेक्स्ट क्वेश्चन है डेविड की तरफ से। ये पूछते bro since you have lost three K subs how are you still motivated to complete your thirty days goal. तो यार मैं मोटिवेटेड हूँ आप सभी के जैसे, मेरी Thecrazysk आर्मी की वजह से, क्योंकि जब भी मैं पाँच बजे वीडियो नहीं डालता हूँ ना, मुझे आपके काफ़ी सारे comments आते हैं, भैया पाँच बजे के वीडियो नहीं आई, भैया क्या आज वीडियो नहीं आएगी। तो आप सभी का प्यार और सपोर्ट जिसके से आज मैं इतना मोटिवेटेड हूँ और मैं जो है thirty day thirty video challenge complete कर पा रहा हूँ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आदित्य का। आदित्य जी बोलते हैं भाई टेक्निकल गुरुजी की तरह अनबॉक्सिंग करोगे क्या? तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव। ऐसे हम अनबॉक्सिंग नहीं करेंगे गाइज, हम लोग जो है thecrazysk के स्टाइल में अनबॉक्सिंग करेंगे। जी हाँ, हम लोग जो है अपने चैनल पर अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। गाइज सच बताओ तो मैंने काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स ऑर्डर किए हैं और काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स करंटली मेरे पास है। मैंने इनको ऑर्डर किया, ला के रख दिया और रिव्यू वीडियोस, अनबॉक्सिंग वीडियोस नहीं बनाई, बट अब डेफिनेटली हम लोग जो है अनबॉक्सिंग करने वाले हैं हमारे चैनल पर। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है वो आ रहा है इंस्पायर्ड बॉय की तरफ से। वो बोलते हैं if you will get sponsor for eighteen plus thing will you do if even they offer you better price. अगर इनके क्वेश्चन का मैं हिंदी में ट्रांसलेट करके बताऊँ तो ये कह रहे कि अगर आपको स्पॉन्सर मिलेगा कोई एटीन प्लस चीज़ का, मतलब अडल्ट चीज़ों का, तो आप क्या उसे स्पॉन्सर करोगे अगर आपको ज़्यादा पैसे मिलेंगे तो। सो गाइस यहाँ पर मैं आपको सच सच बताता हूँ, मुझे जो है काफ़ी सारे एटीन प्लस अडल्ट चीज़ों के स्पॉन्सरशिप आते हैं, मेल आते हैं कि हमारा एक्स वाई जेड गेम है, हमारा X Y Z application, X Y Z website है, आप जो है उसका प्रमोशन कर दो। और वो लोग जो है इतना मोटा पैसा ऑफर करते हैं ना, जो कि मेरे दो या तीन महीने की यूट्यूब इनकम होगी, बट मैं नहीं लेता हूँ ऐसे सारे स्पॉन्सर्स। मुझे पता है ये सब पैसे तो ऑफर करोगे, बट आप इनका प्रमोशन करोगे तो आप लोगों के नज़रों में आपकी इज्जत ही खो दोगे।
तो ये सब चीज़ों से हम दूर रहते हैं। के लिए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है मसरूफ़ अहमद का, ये बोलते हैं बांग्लादेशी फैंस के लिए कुछ कहो भाई। तो सबसे पहले बता दूँ, आप सभी लोग मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल हो। मेरे सारे के सारे फैंस मेरे दिल के काफ़ी ज़्यादा करीब है और स्पेशली बांग्लादेश और नेपाल से मुझे इतना ज़्यादा प्यार मिल रहा है ना, मतलब आप लोग इतने स्वीट हो, जब भी मेरी आपसे बात होती है आप इतने अच्छे तरीके से, इतने अच्छे लहजे से बात करते हो, मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। और आप में से काफ़ी सारे लोग बोलते हो भाई आपसे मिलना है, आप लाइव आके हमसे बात करो, भाई आपसे कॉल पर बात करनी है। तो गाइस सच्ची बता रहा हूँ, कभी लाइफ में मैं उतना काबिल बनाना कि मैं बांग्लादेश, नेपाल और हर जगह मीटअप कर पाया तो मैं ज़रूर आके एक बार आपसे मिलूँगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है एम शाह सा का, ये बोलते हैं can you touch your nose with your tongue. तो चलिए ट्राई करके देखते हैं, हंसना मत कोई भी ना भाई, हमसे ना हो पाएगा। <laughs> सो जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है वो आ रहा है हर्ष मिश्रा का। इनके काफ़ी सारे क्वेश्चन है। इनका जो पहला क्वेश्चन है who is your favourite cricketer, M S Dhoni. इनका जो सेकंड क्वेश्चन है which is your favourite mobile company. देखो मेरी फेवरेट मोबाइल कंपनी है वन प्लस और आईफोन, बट मैं यूज़ कर रहा हूँ रियलमी। <laughs> फिर इनका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है are you interested in sports. Interested तो नहीं हूँ बट थोड़ा बहुत खेल लेता हूँ कभी कभार। फिर इनका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है which is your favourite sports. तो फेवरेट तो थोड़ा बहुत क्रिकेट है, फुटबॉल भी पसंद है खेलना, कबड्डी खो खो ये सब भी खेल लेता हूँ कभी कभार, बट कभी कभार। इनका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है in future what you will do, like now you are uploading videos on YouTube, in future what will do you do another job और नॉट. तो भाई फ्यूचर में काफ़ी सारी चीज़ें करनी है, सिर्फ यूट्यूब तो नहीं करना है, जो भी चीज़ें होगी आपको धीरे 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 सारी चीज़ें पता लग जाएगी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है मनव जी का, ये बोलते हैं प्लीज़ आप रिप्लाई दो HATER'S को। तो गाइज़ HATER'S को मैं इतना ही कहना चाहूँगा, गाइज़ अगर आप मुझे इसीलिए हेट कर रहे हो कि मेरी कोई गलती है, मैंने कुछ गलत किया है, तो आप सही हो, आप सही के लिए मुझे हेट कर रहे हो। बट अगर आप मुझे इसीलिए हेट कर रहे हो कि आपने कोई फेक वीडियो देखी, उससे आप जो है मैनिपुलेट हो गए और आपको लगता है मैं गलत हूँ इसलिए आप मुझे हेट दे रहे हो, रोज़ रोज़ आप मुझे गालियाँ दे रहे हो, मैसेज करके गालियाँ दे रहे हो, तो यहाँ पर आप टोटली गलत हो। आपको खुद से थोड़ा बहुत एनालाइज करना चाहिए कि कौन सही है कौन गलत है, उसके बाद आपको जो है किसी को भी हेट देना चाहिए, क्योंकि आपके छोटे छोटे मैसेजेस से इंसान काफ़ी ज़्यादा डिमोटिवेट हो जाता है। सो गाइस ये तो कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने community tab से पिक किए थे। अभी कुछ क्वेश्चंस हम लेते हैं Instagram से। तो पहला क्वेश्चन आ रहा है हमारे नितिन भाई की तरफ से, हमारे नितिन भैया की तरफ से, जो बोलते हैं which is your most favourite tourist place question mark, last कहाँ गए थे। जो फेवरेट टूरिस्ट प्लेस है मेरी वो है केदारनाथ। मुझे लाइफ में एक बार तो कभी ना कभी केदारनाथ विजिट करना ही करना है। और लास्ट टाइम कहाँ गए थे भाई, स्टूडियो से घर जाते हैं, घर से स्टूडियो आते हैं। अभी कोरोना के टाइम में भाई कहाँ भी जाने को नहीं मिल रहा है।
और ये पूछते हैं चाय और कॉफ़ी, एनी टाइम चाय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुस्पिति भूमि जी का, ये बोलती है will you buy a new house for your family when you will have enough money. तो जी हाँ, मेरे लाइफ का अल्टीमेट ड्रीम यही है कि मैं अपने कमाई से, अपने पैसों से अपने पेरेंट्स को एक बड़ा घर गिफ्ट करूँ। तो जब मेरे पास इतने पैसे हो जाएंगे तो मैं अपने फैमिली को एक बड़ा घर गिफ्ट करूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रियांशु भाई का, ये बोलते हैं आपने यूट्यूब कब शुरू किया था और आपका बर्थडे कब आएगा। तो मेरे भाई मैंने यूट्यूब शुरू किया था आज से तीन साल पहले और मेरा जो बर्थडे आता है वो आता है ट्वेंटी फोर्थ जून को। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है ज्योति ठाकुर जी का, ये पूछते हैं आप स्टडी में क्या करते हैं। तो ज्योति जी हम स्टडी में करते हैं बीकॉम, और जो बीकॉम वाले होते हैं वो बेकाम होते हैं, ऐसे हमारे सर कहा करते हैं। गाइस कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो काफ़ी बड़े-बड़े होते हैं Instagram पे, तो उन्हें व्यू करके जब हम देखते हैं तो हम उनका नाम नहीं देख पाते, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो इसलिए कुछ लोगों का मैं नाम नहीं ले पाऊँगा, तो प्लीज़ नाराज़ मत होना आप। नेक्स्ट क्वेश्चन में भाई बोलते हैं I have no question to ask, just want to say that you are an inspiration for me. तो थैंक यू सो मच मेरे भाई, लॉट्स ऑफ लव। और यार आप में से जितने भी लोग बोलते हैं ना कि आप मुझसे इंस्पायर हो, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है कि मेरी जर्नी देखकर आप लोग काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट एंड इंस्पायर हुए। आप सभी को बहुत सारा प्यार। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है जहाँ पे हमारे भाई पूछ रहे हैं न्यू यूट्यूबर को कौन सी चीज़ पे पहले इन्वेस्ट करना चाहिए। तो गाइज़ अगर आप एक न्यू यूट्यूबर हो तो सबसे पहले आपको जो है खुद पर इन्वेस्ट करना चाहिए। आपको जो है खुद को टाइम देना है, आपको स्किल्स डेवलप करनी है आपकी, आपको नई नई चीज़ें सीखनी है। उसके बाद गाइज़ आपको आपके गियर्स पे इन्वेस्ट करना है। सो गाइज़ आज के QnA एपिसोड के लिए बस इतने ही। आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस थे, मतलब नौ सौ से हज़ार क्वेश्चंस थे आप सभी के। सारे के सारे क्वेश्चंस का तो आंसर मैं एक ही वीडियो में नहीं दे सकता हूँ, तो हम जो है नेक्स्ट QnA करेंगे नेक्स्ट संडे या मंडे को। तो उसके लिए आप आपके क्वेश्चंस ड्रॉप कर सकते हो इसी वीडियो के नीचे हैशटैग AskThecrazysk लगाकर। और behind the scenes and update के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हो Instagram पे, लिंक मैं आपको दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। मैं आपसे मिलूंगा ऐसे एक्साइटिंग वीडियो के साथ। Till then this is thecrazysk and I am signing off.